नमस्कार साथियों, आप सभी का स्वागत है एक बार फिर से SCESS ZONE के लर्निंग प्लेटफॉर्म पे। आज हम लोग डिस्कस करेंगे, आज हम लोग डिस्कस करेंगे भारत का इतिहास का चैप्टर नंबर टू, पार्ट टू, जो हम लोग इसके पहले चैप्टर वन जो है पार्ट वन देख चुके हैं। आज हम लोग डिस्कस करेंगे पार्ट वन, पार्ट टू, ठीक है। तो जिसमें कि भारत के इतिहास का जो पहला चैप्टर है, बिहार एसएससी, बिहार जो एसएससी एग्जाम लेगी, वो जो इंटर स्तरीय परीक्षा होती है, उसके अंतर्गत जो इतिहास से संबंधित जो प्रश्न है आज हम लोग उसको डिस्कस करेंगे, जिसके अंदर में हम लोग देखेंगे। साथ ही साथ साथियों, ये प्रश्न जो है आपके सीटेट एग्जाम के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है, इसीलिए जो है नजरें जमाए रखिए, खतरा कभी भी हो सकता है और नहीं भी हो सकता है। चलिए फटाफट स्टार्ट करते हैं अपने अंदाज में। और SCESS ZONE आपका हमेशा स्वागत करता है। और ये है हमारा दूसरा वीडियो, और इस पे जो है आपने पिछले वाले वीडियो बहुत सारा प्रेम दिया और बहुत प्यार दिया, जिसके लिए मैं आपका जो है आभारी हूँ। आपने पढ़ा उसको, आपने जानने का प्रयास किया कि हाँ क्या चीज़ें होती है और क्या चीज़ें नहीं होती है। भारत के इतिहास जो है बहुत ही सुंदर है, और अगर आप जो बच्चे, अ, साइंस से ताल्लुक़ रखते हैं, अगर वो भी बिहार, भारत के इतिहास को सही से पढ़ना शुरू करें ना, तो उन्हें भी मोहब्बत हो जाए बिहार के इतिहास, भारत के इतिहास से, और बिहार का भी इतिहास है। तो हम लोग बारी बारी से सबको डिस्कस करेंगे। तो जो अभी हम स्टार्ट करेंगे, सबसे पहला टॉपिक लेंगे, सबसे पहले हम देखेंगे कंटेंट कि आज हम लोग जो है क्या-क्या पढ़ने वाले हैं। तो चलिए हम फटाफट आज का कंटेंट देखते हैं। तो आज हम लोग डिस्कस करेंगे बुद्ध की कहानियों के बारे में, उसके बाद डिस्कस करेंगे हम लोग दूसरा पॉइंट बौद्ध धर्म के बारे में, उसके बाद डिस्कस करेंगे अगला क्या है, उपनिषद के बारे में डिस्कस करेंगे, उसके बाद जैन धर्म, संघ, एक साम्राज्य जिसको हम लोग एन एम्पायर बोलते हैं, उसके बाद डिस्कस करेंगे मौर्य वंश का, मौर्य वंश के बाद मौर्य साम्राज्य, अशोक, गाँव में रहने वाले लोगों के बारे में डिस्कस करेंगे, सिक्कों के बारे में डिस्कस करेंगे, आरिकामेड, ठीक है, रोम के बारे में डिस्कस करेंगे जो इटली की राजधानी है। उसके अगला टॉपिक है व्यापार और व्यापारी, ट्रेड एंड ट्रेडर्स को बोलते हैं हम लोग। रेशम मार्ग के बारे में डिस्कस करेंगे। रेशम मार्ग के बाद अगला पॉइंट है आपके पास क्या, वो है वंशावली को डिस्कस करेंगे। वंशावली के बाद हर्षवर्धन को डिस्कस करेंगे, हर्षवर्धन के पल्लव वंश, उसके बाद धातु विज्ञान जिसको हम लोग बोलते हैं मेट्रोलॉजी, और उसके बाद इसी में आएगा हम लोग अजंता की गुफाएँ के बारे में डिस्कस करेंगे, पुराण, आर्यभट्ट है ना, आयुर्वेद, शब्दावली, अभिलेखागार, जाति पंचायत, भाषा तथा क्षेत्र, कुरुआम शरीफ, कुरान शरीफ, नए राजवंशों का उदय, शक्तियों और भूमि अनुदान, और साथ में जो है चोल शासक, अभिलेख और लिखित सामग्री, दिल्ली के शासक के बारे में डिस्कस करेंगे। दिल्ली के शासक का डिस्कस हालाँकि हम लोग बाद में करेंगे, क्योंकि इसमें जो है थोड़ी चर्चाएँ हम करेंगे, क्योंकि दिल्ली का शासक बहुत बड़ी चैप्टर है, जो इस चैप्टर के अंदर में जो है एक, अ, वीडियो के अंदर में कवर होना पॉसिबल नहीं है। तो चलिए फटाफट अंदाज में हम लोग आज का पहला टॉपिक लेते हैं। भारत के इतिहास का पहला टॉपिक है बुद्ध की कहानी। देखिए, महात्मा बुद्ध के बारे में आज कौन नहीं जानता है, हर कोई जानता है कि महात्मा बुद्ध जो है, जो है बहुत ही प्रसिद्ध जो है एक बुद्ध रहे, भगवान रहे, धरती के अवतार रहे, जिन्होंने भारत में, भारत में ही नहीं बल्कि विश्व में भी, है ना, बड़े बड़े देशों में, चीन हो गया, म्यांमार हो गया, है ना, बड़े बड़े देशों में जो है अपनों परचम को लहराया, अपने ज्ञान के गंगा की सागर को जो है पूरे संसार में जो है एक उड़ान दिया, उसको एक ऊंची उड़ान दी। तो महात्मा बुद्ध के बारे में हम थोड़ी सी जानकारी रखते हैं कि महात्मा बुद्ध जो है, उनका बचपन का नाम जो था वो क्या था? सिद्धार्थ था। और सिद्धार्थ जो है, जिन्हें हम लोग गौतम के नाम से भी जानते थे। किस नाम से जानते थे? तो गौतम के नाम से भी जानते थे। और वो जो है ना, महात्मा बुद्ध जो थे, तो जैसा कि बुद्ध सही लगता है, तो उन्होंने क्या किया, बौद्ध धर्म के जो है वो संस्थापक के रूप में भी थे। और उनका जन्म जो है लगभग 2500 वर्ष पूर्व हुआ था, है ना, 2500 वर्ष जो है पूर्व हुआ था। आगे देखते हैं हम लोग, तो बौद्ध एक क्षत्रिय थे। क्या थे? क्षत्रिय वो होते हैं जो लोग का जो पूर्वज होता है ना, वो क्या होता है, किसी मतलब युद्ध वगैरह से जो है ताल्लुक रखते हैं, तो उनको हम लोग क्षत्रिय बोलते हैं। शाक्य नामक एक छोटे से वर्ग थे। शाक्य जो है, जैसे कि हम लोग का एक परिवार होता है ना, जैसे कि एक गांव होता है, समाज होता है, उसके अंदर में शाक्य जो है एक समाज का एक वर्ग था, जिसे हम लोग मिडिल क्लास होते हैं, टॉप क्लास होता है, हायर क्लास, लोअर क्लास होता है, उच्च वर्गीय लोग होते हैं, मध्यम वर्गीय, निम्न वर्गीय लोग होते हैं। ठीक उसी तरह से शाक्य नामक एक छोटे से वर्ग का वो कहते हिस्सा थे। कह रहा है कि युवा अवस्था में उन्होंने जो है ज्ञान की खोज के लिए घर के सारे सुख सुविधाओं को छोड़ के जो है घर को क्या किया, त्याग दिया। आजकल के जमाने में, अभी अगर आज के जमाने से इसको ताल्लुक रखें तो अभी के जमाने में जो लोग होते हैं ना, घर को छोड़ के बाहर तो चले जाते हैं, लेकिन ज्ञान की प्राप्ति के लिए नहीं, कुछ और की प्राप्ति उसको होने लगती है। तो वो क्या करते हैं, अपने रास्ता को करते हैं, भटक जाते हैं। तो जब ज्ञान की प्राप्ति आपको करनी है और अगर आपने घर को छोड़ा है तो बाकायदा इज्जत से काम कीजिए और आपको सफलता पुनः मिलेगी और हंड्रेड परसेंट मिलेगी। तो वो जो है सिद्धार्थ जो थे, जिनका नाम गौतम था, गौतम महात्मा बुद्ध थे, उन्होंने क्या किया कि अपने जो है घर के सारे सुविधाओं को, आजकल के बच्चों को क्या करो, सारे सुविधाएं मिलने के बावजूद भी जो है वो क्या करते हैं कि जो है उनको सुविधाओं के जो है अभाव के कारण, मतलब सुविधाएं रहने के बावजूद भी जो है और भी सुविधाओं के लालच में जो है अपने अपने कामों को जो है अध्ययन नहीं कर पाते हैं। तो कहने का मेरा तात्पर्य यह हुआ कि घर के सारी सुविधाओं को उन्होंने क्या किया, त्याग दिया और छोड़ने के बाद उन्होंने जो है बौद्ध गए। कहाँ गए? बौद्ध गया, जो कि हमारे बिहार में है, जो कि बिहार में एक प्रसिद्ध स्थल है ना। और वो एक पीपल के पेड़ के नीचे जो है कई दिनों तक क्या किया, तपस्या किया, तपस्या, है ना। आगे देखो, कह रहा है कि वे जो है उसके बाद कहाँ गए, वाराणसी गए। कहाँ पे गए? वाराणसी में। वाराणसी में कहाँ गए? तो वाराणसी में गए वो सारनाथ। कहाँ पे गए? सारनाथ, जहां उन्होंने पहली बार उपदेश दिया, अपने अपनी जो उन्होंने सीखा, जिस चीज को अपने अनुभवों को प्राप्त किया, उसके बारे में जो उन्होंने पहली दफा जो है एक अपना उद्देश्य दिया। उन्होंने अपने मृत्यु से पहले, मतलब मरने से पहले जो अपना समय था, हम लोग क्या करते हैं, हम लोग अपना पूरा जीवन जो है धन को इकट्ठे करने में लगा देते हैं, है ना। और धन से क्या फायदा है, क्या नुकसान है, उसको हम लोग नहीं देखते हैं, बस धन को इकट्ठे करने में लगा देते हैं। संसार के सारे मोह माया को त्याग करके जो भी गलत चीजें होती है, जो भी अच्छी चीजें होती है, सबके प्रति सिर्फ हम क्या चाहते हैं कि मेरे पास धन हो, धन हो। इन धन के चक्कर में क्या होता है, लोग जो है अपनी बुद्धि को जो है, अपनी जो संवेदनशीलता है उनको क्या करते हैं, खो देते हैं। तो इतना भी लोगों को जो है धन के तरफ आकर्षित नहीं होना चाहिए। तो भगवान जो थे, जो महात्मा बुद्ध थे, जब उन्होंने घर को छोड़ दिया था तो जो वो बौद्ध गया गए, वहां एक पीपल के पेड़ के नीचे जो है कई दिनों तक क्या किए, तपस्या किए। उसके बाद वो वाराणसी गए, वहां पे, वहां वाराणसी में कहाँ पे गए, वो सारनाथ गए और उन्होंने वहां पे अपना पहला उपदेश दिया, है ना। और उन्होंने मृत्यु से पहले, मतलब मरने से ठीक पहले जो है उन्होंने क्या किया कि शेष जीवन, मतलब अपना पूरा जीवन जो है कुशीनगर, देखिएगा ध्यान से टॉपिक को समझने की कोशिश कीजिएगा, कुशीनगर में एक जगह से दूसरे जगह, एक जगह से दूसरे जगह पैदल, कहाँ पे पैदल यात्रा करके लोगों को पढ़ाने में बिताया। मतलब लोगों को क्या किया, जागरूक करने में अपना जीवन को क्या किया, बिता दिया। अगला लाइन लेते हैं, क्या है, कह रहा है कभी-कभी हम जो चाहते हैं, मतलब जो हम चीजें चाहते हैं, कभी-कभी क्या होता है कि वो उसको पाने के बावजूद भी हमें क्या होता है, संतुष्टि नहीं मिलती। क्या संतुष्टि नहीं मिलती, और ऐसी चीजों को अधिक से अधिक इच्छा करने लगते हैं। हम क्या चाहते हैं कि हमें जो है और मिले, क्या मिले, और मिले। और बुद्ध ने इस लिप्सा की, जो ये लिप्सा होता है, जो इंसान के अंदर में कभी-कभी क्या होता है कि उनको जो चीजें मिलता है, क्या मिलता है, उनको जो चीजें कभी-कभी मिलने लगता है। और जैसे कि हम किसी चीज की कल्पना कर रहे हैं, काश मेरे पास ये होता तो मैं ये करता, या मैं ये से संतुष्टि मिल जाता, हम सेटिस्फाई हो जाते, हम स्टेबल हो जाते। जब लोगों को वो चीजें मिल जाती है तो मिलने के बाद भी क्या करते हैं, उनकी भावना जो है, उनका जो इच्छा है और कुछ पाने की जो है जिद करने लगती है। और महात्मा बुद्ध ने इसी चिंता, इसी जो इच्छा होती है, इसी लिप्सा को तृष्णा कहा है। क्या कहा है, तृष्णा कहा है। और अपनी शिक्षा आम लोगों को प्राकृतिक भाषा में दिया। अगला स्लाइड है हम लोग, कह रहा है बौद्ध धर्म के बारे में, जिसको हम लोग बोलते हैं बुद्धिज्म। बौद्ध धर्म क्या है, कह रहे हैं कुषाणों का सबसे प्रसिद्ध राजा कनिष्क था। कुषाण एक देश का नाम है, वहां का सबसे प्रसिद्ध राजा कौन थे, महात्मा कनिष्क थे। उन्होंने लगभग 1900 वर्ष पूर्व, कितना वर्ष पूर्व, 1900 वर्ष पूर्व जो है शासन किया, है ना। 1900 वर्ष पूर्व क्या किया उन्होंने, शासन किया। और बौद्ध धर्म जो है श्रीलंका, म्यांमार, थाईलैंड और इंडोनेशिया सहित दक्षिण पूर्व एशिया के अन्य हिस्सों में भी फैला। कहाँ कहाँ फैला, श्रीलंका में फैला, म्यांमार में फैला, और उसके बाद कहाँ फैला भाई, इंडोनेशिया में फैला, दक्षिण पूर्व एशिया के अन्य जगहों पे भी जो ये क्या हुआ, फैलते गया, है ना। तो इसके, इसके साथ हुआ क्या, तो चीनी जो बौद्ध तीर्थयात्री जिसको हम लोग फाहियान या फिर फासियान जो है काफी प्रसिद्ध हुए, क्या हुए, बहुत फेमस हुआ। और वह करीब जो है ना 1600 साल पहले, कितना साल पहले, 1600 साल पहले, चौदह सोलह सौ पहले क्या आया था, वो आया था। और जुआनजांग, एक जुआनजांग था, वो भी जो है एक यात्री ही था जो कि 14 साल पहले भारत आए थे। कहाँ आए थे, भारत आए थे। उन्होंने जो है उन्हें लगभग 50 साल के बाद, और उसके 50 साल के बाद कौन आया, स्टिंग आया। कौन आया, स्टिंग। ठीक है, आगे देखिए कह रहा है क्या, एक सेकंड हम इसको इरेज कर लेते हैं। कह रहा है क्या, देखिए कह रहा है क्या, उस समय के सबसे प्रसिद्ध बौद्ध शिक्षा केंद्र जो है नालंदा था। नालंदा जो है हमारे बिहार में स्थित है और आप लोग को पता है कि इसका इतिहास जो है बहुत पुराना है। नालंदा जो है अपने आप में एक बहुत बड़ा विख्यात था, उनका जो नाम रोशन था पूरे विश्व में बेशुमार था, है ना। उसमें इतनी सारे पुस्तकें थी, इतनी सारे ज्ञान का भंडार था कि अगर वहाँ तक लोग पहुँच जाए तो उनकी जो है उनको संपूर्ण ज्ञान की प्राप्ति हो सकती थी। इतना हद तक उसमें पुस्तकों के भंडार रखा हुआ था। लेकिन जो है उन्हें किसी कारणवश क्या किया था, उनको नष्ट करना पड़ गया, नष्ट कर दिया अंग्रेजों द्वारा या फिर किसी और के द्वारा जो नष्ट कर दिया। तो कह क्या रहा है कि अन्य तीर्थ यात्रियों जो हिंदुओं के पवित्र जो ग्रंथ थे, जिसको हम लोग भागवत गीता बोलते हैं, क्या बोलते हैं, भागवत गीता, और उसमें भक्ति की चर्चा की और भगवान भा, महा, महा, भग, सॉरी, भागवत गीता को जो है महाभारत का क्या है वो एक हिस्सा है। स्लाइड लेते हैं हम लोग। अगला स्लाइड क्या कहता है, कह रहा है क्या, उपनिषद क्या होता है। उपनिषद देखिए हम आपको बता दें कि उपनिषद जो मतलब होता है, जैसे कि कुछ लोग क्या होते हैं कि जैसे गुरु के पास, गुरु के पास बैठ के और उनके, उनके द्वारा जो बातें कही जाती है, क्या कही जाती है, उनको अपने अंदर क्या करना, उतारते जाना, उतारते जाना, उसको हम लोग बोलते हैं उपनिषद। तो अपनी भाषा में साफ-साफ समझने का प्रयास करें कि उपनिषद किसको बोलेंगे। तो उपनिषद होता क्या है कि गुरु के पास बैठना, क्या होता है, गुरु के पास बैठना, वो कहलाता है क्या, उपनिषद कहलाता है। क्या कहलाता है, उपनिषद। अगला लाइन लेते हैं, कह रहा है क्या, जै-, जैन धर्म के बारे में। किसके बारे में अध्ययन करेंगे, जैन धर्म। तो लगभग 2500 वर्ष पूर्व जैन धर्म के 24वें तीर्थकार कौन थे, भाई महावीर थे। कौन थे, महावीर। तो जैन धर्म के 24 तीर्थकार हुए, जिसमें 24वें तीर्थकार के नाम से कौन जाने जाते हैं, महावीर जाने जाते हैं। और ये अपने विचारों का प्रसार किया। क्या क्या विचार, जो इनके पास विचार थी, जो विचारें थी उनके पास, उनका क्या क्या उसने पूरा प्रसार प्रचार किया। उसके बाद वह जो है, है ना, क्या लिखा हुआ है भाई, वज्जी संघ के लिच्छवी वंश का था। कौन संघ था, था? वज्जी संघ के लिच्छवी वंश का एक क्षत्रिय राजकुमार था, और जिन्होंने 30 साल की उम्र में उन्होंने घर छोड़ दिया। एक बात समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है? महात्मा बुद्ध ने घर छोड़ा, पेड़ के नीचे तपस्या करा, उनको जो है ज्ञान की प्राप्ति हो गई। ठीक है, इन्होंने 30 साल की उम्र में ही उन्होंने अपना घर को छोड़ दिया और जंगल में रहने लगे, और 12 वर्षों तक उन्होंने एक कठिन और एकाकी जीवन व्यतीत किया। मतलब 12 वर्ष तक उन्होंने जो है किसी से कोई कांटेक्ट नहीं, अपना जीवन जो है अकेले, अलोन में जिया। क्या किया? एलोन, अकेले, उनको किसी से कोई मतलब नहीं। और जो है उनको क्या हुआ, बहुत अपरंपार सफलता मिली। आगे जो लाइन है वो क्या है, कह रहा है जैन धर्म के उपदेश अपने वर्तमान स्वरूप में लगभग 1500 वर्ष पूर्व गुजरात के वल्लभी नामक स्थान पर लिखे गए थे। कहाँ लिखे गए थे? वल्लभी नामक स्थान पे। कह रहे जैन शब्द की उत्पत्ति जो है जिन शब्द से हुई उसका अर्थ होता है विजेता। क्या अर्थ होता है? जैन शब्द की उत्पत्ति जो है जिस शब्द से हुई उसका क्या नाम है? उसका नाम है विजेता। मतलब जैन शब्द की उत्पत्ति जिससे हुई उसका नाम क्या हो जाएगा? विजेता। मतलब जैन की उत्पत्ति विजेता शब्द से हुई। अगला स्लाइड क्या कहता है, देखिए ध्यान से देखिए अगलू। अगला स्लाइड है, कह रहा है क्या, लगभग, क्या लगभग उसी समय जब जैन धर्म और बौद्ध धर्म लोकप्रिय हो रहे थे तो ब्राह्मणों ने आश्रम व्यवस्था विकसित की। क्या किया? ब्राह्मण लोग जो थे वो आश्रम व्यवस्था को विकसित किए और महावीर ने अपनी शिक्षा प्राकृत में दी। प्राकृत एक प्रकार की भाषा है और उस भाषा में जो है गौतम बुद्ध जो थे, महावीर सॉरी महावीर जो थे अपनी भाषा जो अपनी शिक्षा थी उसको इसी भाषा में दिए थे। अगला लाइन को लेते हैं। अगला लाइन क्या है? संघ। संघ क्या होता है? तो संघ मतलब होता है झुंड। क्या होता है? झुंड। महावीर और जो बुद्ध थे दोनों का मानना था कि घर का त्याग करके ही सच्चा ज्ञान प्राप्त किया जा सकता है। देखिएगा, घर का त्याग करके ही सच्चा ज्ञान प्राप्त किया जा सकता है, ये कथन जो है महावीर का था और बुद्ध का भी था। और लोग ऐसा करने का प्रयास करते भी हैं लेकिन हो नहीं पाते हैं, क्योंकि उन्हें लगता है कि घर का त्याग कर देंगे तो हम रहेंगे कैसे, है ना। रहने के लिए इंसान को क्या चाहिए? रोटी, कपड़ा और मकान, है ना। ये तीन चीजें उसको मिलते रहेगी, उसका जीवन क्या होगा, चलते रहेगा एक और सामान्य समान ढंग से जैसे भी कर, लेकिन चलता रहेगा, रुकेगा नहीं। तो आपको जीने के लिए तीन ही चीज चाहिए, या तो रोटी चाहिए या कपड़ा या मकान, तीनों में से कुछ मिल रहा है तो थोड़ा जीवन संभव है, चलेगा। लेकिन अगर आपने ये ठान लिया कि अगर घर से लोग बाहर निकल के ज्ञान की प्राप्ति नहीं कर सकता है तो ये आपकी भूल है, जिसके इसके लिए आपको जो है बहुत ज़्यादा ही भुगतान करना पड़ सकता है। इसीलिए जो है इंसान को ऐसा देखिए सामान्य तौर पे कहा जाता है, आज भी लोग जो है अपने घरों से बाहर निकल के अदर जगहों पे पटना दिल्ली में जाकर के पढ़ाइयाँ करते हैं, तो उनको भी हम कह सकते हैं कि घर का उन्होंने त्याग किया है। लेकिन ऐसी परिस्थितियों में देखा जाता है क्या कि उन्होंने घर का तो त्याग कर दिया है, लेकिन उन्होंने जो है पढ़ाई की जो है एक सेकेंडरी माध्यम बना लिया है उनको, उनके अलावा उनका बहुत ध्यान कहीं और लग रहा है, किसी और विषय में, किसी और क्षेत्र में दे रहे हैं, तो उनको जो है सच्चा ज्ञान की प्राप्ति नहीं हो सकता है। आप इस बात की कल्पना बिल्कुल कर सकते हैं, आपके मात्र सिर्फ कल्पना मात्र ही रह सकता है। आगे स्लाइड को लेंगे हम, एक साम्राज्य की बात करेंगे, एन एम्पायर की बात करेंगे। एक साम्राज्य की जब बात की चर्चा होती है तो आपकी जानकारी के लिए हम आपको बता दें कि एक साम्राज्य की बात जहां भी हो वहां पे हमेशा नाम आता है सम्राट अशोक का। किसका नाम आता है? सम्राट अशोक का। कह रहा है कि रुपये और पैसे पर हम जो शेरों की तस्वीर को देखते हैं उसका एक लंबा बहुत बड़ा इतिहास है। इतिहास इन द सेंस कि पहले के जमाने में भाई ऐसा ऐसा नोट थोड़ी निकलता था, महात्मा गांधी का फोटो लगा हुआ है ना, सिक्का थोड़ी होते थे, होते थे सिक्का, लेकिन सिक्कों की जो स्थिति थी अभी के ज़माने से, आधुनिक ज़माने से बहुत ही पुराने ढंग से थी और उनका जो व्यवस्थित क्रम था वो अलग था। उसमें क्या करते थे, एक गोल जैसा लेते थे लोहे का गोला, उसको पिचका के उसके ऊपर पे मोहर लगता था, है ना। क्या लगता था? मोहर। और उसको लगता था कि मोहर लगने से जो है उनकी क्या हो रही है, वो सिक्के की वैल्यू बढ़ जाती थी। आगे का लाइन क्या है, उन्हें पत्थर से तराशा गया और फिर सारनाथ में एक विशाल स्तंभ पर स्थापित किया गया। पत्थर से क्या किया, उसको तराशना। तराशने का मतलब होता है पत्थर को जो है क्या करना, पूरा एकदम ऐसा तराशना और उसको सारनाथ में एक विशाल स्तंभ पर जो है स्थापित किया गया। आगे देखते हैं क्या है, अशोक ने जिस साम्राज्य पर शासन किया उसकी स्थापना उसके दादा चंद्रगुप्त मौर्य ने लगभग 2300 वर्ष पूर्व की थी। अशोक जो है जिस साम्राज्य पे जो है अपना मतलब साम्राज्य पे शासन किया था वो उसके पुश्तैनी था, मतलब उसके वो दादा के थे, लगभग 2300 वर्ष पूर्व की थी। और चंद्रगुप्त को चाणक्य या कौटिल्य के नाम से भी लोग जानते हैं और वो जो है एक बहुत ही बुद्धिमान व्यक्ति थे और उसने जो है ना, एक बुद्धिमान व्यक्ति ने उसकी एक मदद की थी उनके साम्राज्य को चलाने के लिए कि वो किस तरह से अपने साम्राज्य को चला सकते हैं। आगे स्लाइड कहता है कि राजवंश जब एक परिवार है, क्या ना, जब एक ही परिवार के उनके सदस्य एक ही एक के बाद एक के बाद जब शासन करते हैं तो उसको हम लोग राजवंश बोलते हैं। और अभी के टाइम में जो है ऐसा हो गया है हमारे बॉलीवुड के अंदर में, है ना, उनके बेटा उनके बेटे ही उनके जो है आगे रोल करेंगे, नेपोटिज्म का शिकार। तो नेपोटिज्म अभी भी है, लेकिन अभी जो है हमारे क्षेत्र में नहीं है, एक, एक जो है एक प्रकृति मतलब एक कह सकते हैं स्पेसिफिक क्षेत्र के अंतर्गत में आ रहा है। लेकिन उस टाइम में क्या था, जो लोग शासन करते थे बोलते थे आज मेरा जो है ये पुत्र है तो ये मेरा अगला शासन बनेगा, है ना, अगला राजवंश बनेगा, है ना, वंश है मेरा, तो उसका पुत्र उसका पुत्र ही शासन लोग वहां पे क्या करते थे। आगे स्लाइड को हम लोग कह रहा है क्या, क्या कह रहा है देखते हैं। मौर्य वंश की बात करेंगे, किसकी बात करेंगे हम लोग, मौर्य वंश की बात करेंगे। तो मौर्य वंश के अंदर में जो है तीन जो है महत्वपूर्ण राजा हुए थे। कौन राजा हुए थे? तो बिंदुसार का पुत्र पहला अशोक। कौन था? बिंदुसार का पुत्र अशोक। और उसके बाद जो है मेगास्थनीज और चंद्रगुप्त दरबार में पश्चिम एशिया के यूनानी राजा सेल्यूकस निकेटर का राजदूत था, है ना। देखिए तो मौर्य वंश के जो है बिंदुसार का पुत्र का नाम था अशोक। क्या नाम था? अशोक। अशोक किसका बेटा था? तो बिंदुसार का बेटा था। और अशोक का ताल्लुक किस वंश से था? तो मौर्य वंश से था। यहाँ पे क्वेश्चन दो आपसे बन जाएगा आराम से। कह रहा है कि मेगास्थनीज चंद्रगुप्त के दरबार में आए पश्चिम एशिया के यूनानी राजा सेल्यूकस निकेटर, है ना, सेल्यूकस निकेटर का क्या था? वो राजदूत था। अब थोड़ी सी चर्चा हम अगर करना चाहें कि राजदूत क्या होता है, तो राजदूत को अंग्रेजी में हम लोग बोलते हैं एम्बेसडर। क्या बोलते हैं? एम्बेसडर। और इसका काम क्या होता है? इनका काम होता है कि हमारे देश और आपके देश के संबंध को स्थापित करना, सही ढंग से चलाना, जो भी प्रॉब्लम हो रहा है आपके अदर देश में उनके जो है एम्बेसडर जाकर के उनसे बात करेंगे और उसके बाद जो है वो आकर के आपसे सलाह मशवरा लिया करेंगे। आगे लाइन है मौर्य वंश की अगर बात करें, देखिए बहुत बड़ा वंश है। मौर्य साम्राज्य की बात करें लगभग 2400 साल पहले की बात है। कितने साल पहले की बात है? लगभग 2400 साल पहले मौर्य साम्राज्य के उदय से, किससे? उदय से कुछ समय पहले, कुछ समय पहले जो है चीन से सम्राटों ने चीन की महान दीवार का निर्माण शुरू किया था। चीन की जो बड़ी दीवार है, चाइना का वॉल, जो उनका निर्माण जो है शुरू किया। इसे बनाने का मकसद उत्तरी सीमा को पशुपालकों से बचाना था। देखिए इतना बड़ा दीवार बनाया, किससे बचाने के लिए भाई? तो पशुपालक, जो लोग पशु को पालन करते हैं, जो उनके क्षेत्रों में प्रवेश कर जाते हैं, उन्हें उसके बचाने से किया गया था। और इस दीवार का निर्माण जो है अगले 2000 वर्षों तक जारी रहा। कितने साल वर्षों तक? 2000 साल तक जारी रहा, क्योंकि साम्राज्य की सीमाएँ बदलती रही और यह दीवार लगभग 6400 किलोमीटर लंबी है। कितना लंबा है? चीन का दीवार जो है लगभग 6400 मीटर लंबा है। कितना मीटर लंबा है बाबू? 6400 मीटर लंबा है। और हर 100-200 मीटर की दूरी पर इसका निगरानी के लिए क्या बनाया गया है? गढ़ बनाए गए हैं। क्या बनाए गए हैं? गढ़ बनाए गए हैं। ठीक है, गढ़ मतलब बनाने का तो टीला टाइप का। आगे क्या है? अशोक की बात करें। किसकी बात करेंगे अब हम? अशोक की बात करेंगे। तो अशोक मौर्य वंश का सबसे प्रसिद्ध शासक था। क्या था? अशोक जो थे मौर्य वंश के सबसे प्रसिद्ध शासक थे। सबसे प्रसिद्ध शासक कौन था? अशोक। और वह पहला शासक थे। अशोक जो है मौर्य वंश के प्रथम शासक थे, जिसने शिलालेख के माध्यम से अपनी संदेश जनता तक पहुँचाने का प्रयास किया। और अशोक के अधिकांश शिलालेख प्राकृत भाषा और ब्राह्मी भाषा में मिलते हैं। कौन कौन से भाषा में मिलते हैं? तो शिलालेख जो है प्राकृत भाषा और ब्राह्मणी भाषा में मिलता है। आगे है धम्म। धम्म का मतलब होता है धर्म। क्या होता है? धर्म, जो कि धर्म एक संस्कृत शब्द से लिया गया है। आगे देखो, कलिंग तटवर्ती उड़ीसा का प्राचीन नाम है। कलिंग तटवर्ती, कलिंग किसका है? उड़ीसा का प्राचीन नाम है कलिंग। ठीक है, आगे देखिएगा तो उड़ीसा जो है बहुत ही सुंदर देश है, सॉरी सुंदर राज्य है, गलती से क्षमा चाहेंगे, मुंह से निकल जाता है कभी कभी गलती चीजें। तो उड़ीसा क्या है? बहुत ही बहुत सुंदर राज्य है। इसमें जो है परिभ्रमण के लिए बहुत ही अच्छी अच्छी जगहें हैं। जगन्नाथपुरी है, जूलॉजिकल पार्क है, उसके बाद जो है, अ, अ, कोणार्क मंदिर है, वहाँ पे है भारत का विश्व का सबसे खारे पानी का झील है, जिसको हम लोग चिल्का झील के नाम से जानते हैं। तो बहुत ही फेमस जगह है। अब कभी मौका मिले तो उड़ीसा जरूर घूमिएगा और उड़ीसा के लोगों से सावधान रहिएगा। ठीक है, आगे चलते हैं हम लोग। तो अशोक भी जो है बुद्ध की शिलालेखों से बहुत प्रेरित हुए। अशोक जो थे किससे? बुद्ध भी शिक्षा से क्या हुए, सॉरी शिक्षा से क्या हुए, बहुत प्रेरित हुए। और अशोक ने जो है धम्म के विचारों को फैलाने के लिए सीरिया, मिस्र, ग्रीस और श्रीलंका में अपने दूतों को भेजा। दूत मतलब वही राजदूत जिसको हम लोग बोलते हैं। आगे देखो क्या हुआ, कह रहा है गांव में रहने वाले लोगों की स्थिति क्या थी। तो तमिल क्षेत्र में, किस क्षेत्र की बात करेंगे हम लोग? तमिल क्षेत्र में बड़े भूवासियों, है ना, भूमामियों जो जिसको हम लोग वेल्लाल बोलते थे, और साधारण जोतदारों को, उन वारों और भूमिहीन मजदूरों को दास कैटिसियर और आदि मोई कहा जाता था। क्या कहते थे हम लोग? दास कैटे-, कैटेसियर और आदि मोई कहते थे।
कह रहा है कि गांव का प्रधान व्यक्ति ग्राम भोजक कहलाता था। जो गांव के जो प्रधान होते थे उसको क्या कहते थे हम लोग, ग्राम भोजक कहते थे। और अक्सर एक ही परिवार के लोग इस पद पर कई पीढ़ियों तक बने रहते थे। मतलब एक ही परिवार के लोग हैं और मतलब एक के बाद एक के बाद एक के बाद एक के बाद वही आते थे। और ये चीजें तो भाई हमारे यहाँ पहले से चल रही है, बॉलीवुड जिंदाबाद। तो यानी यह पद जो है अनुवांशिक पद था। मतलब कहने का हुआ कि वैसे पद को अनुवांशिक पद हम लोग कहते हैं जिसपे कि अधिकार जो है ना, क्या है, अधिकार उनके ही वंशों का रहता है, उसको हम लोग बोलते हैं अनुवांशिक पद, है ना। आगे कह रहा है कि ग्राम भोजकों को अलावा, ग्राम भोजकों के अलावा अन्य स्वतंत्र कृषकों भी थे जिन्हें गृहपति कहते थे। क्या कहते थे उनको? गृहपति कहते थे। जातक व कहानियां जो आम लोगों में प्रचलित थी, बौद्ध भिक्षुओं ने इनका संकलन किया और जातक में प्राचीन शहरों के बारे में वहां गए नाविकों तथा यात्रियों के विवरणों द्वारा भी पता चलता है। आगे का लाइन क्या कहता है, प्राचीन सिक्के आमतौर पर आयताकार और कभी-कभी चकोर या गोल होते थे। कैसा होता था? चकोर या गोल होते थे। इन्हें यह तो धातु के सीट को सटाकर, या तो धातु के सीट को सटाकर, धातु की गोंद को चिपका के, और गोल सा एक ठो, मतलब मान लो कि अगर तुम्हारे पास एक लोहा का कुछ गोल जैसा है उसको चिपका के और उस पर क्या करते थे, मोहर मारते थे, है ना, किसी द्वारा चिन्ह बना देते थे। और उस सिक्कों को हम लोग बोलते थे आहत सिक्का। क्या बोलते थे? देखिए यहाँ लिखा हुआ आहत सिक्का बोलते थे। और ये सिक्के उपमहाद्वीप के लगभग अधिकांश भागों में पाए जाते हैं और ईसा के प्रारंभिक शताब्दी तक प्रचलन में थे। मतलब ईसा मसीह का जब प्रारंभ हो रहा था तो उस टाइम में ये आहत सिक्के जो है प्रचलित थे। आगे की स्लाइड को लेंगे हम, क्या सिक्के की बात कर लेंगे, क्वाइंस की बात करेंगे तो क्वाइंस जो है कैसे कैसे थे। देखिए क्वाइंस में पहला जो है कहते हैं चांदी व सोने के सिक्के पर विभिन्न आकृतियों को आहत कर बनाए गए थे और साथ में उन्हें आहत जो गड्ढा किया जाता था उसको हम लोग क्या बोलते थे, आहत सिक्का कहते थे। और मथुरा एक धार्मिक केंद्र भी रहा। यहाँ बौद्ध विहार और जैन धर्म के लोग, जैन मंदिर यह कृष्ण भक्ति का एक महत्वपूर्ण केंद्र था। मथुरा के शिलालेखों में सुनारों, लोहारों, बुनकरों, टोकरों, टोकरी बुनकरों, माला बनाने वालों, इन बनाने वालों का जो है उल्लेख मिलता है। ठीक है, आगे देखो आर्किमेड है ना, आरिका मेड क्या होता है, तो लगभग दो हजार सॉरी बाईस सौ वर्ष से बाईस दो हजार दो सौ से उन्नीस सौ साल पहले आरिका मेडू एक पत्तन था। क्या था? पत्तन, जहाँ पे कि जहाज वगैरह जो है आते थे और उतरते थे, उसको हम लोग आरिका मेड बोलते थे। यहाँ दूर दूर से आए जहाज से सामान उतारे जाते थे और यहाँ भूमध्य सागरीय क्षेत्र के एम्फोरा जैसे पात्र मिले हैं। क्या मिले हैं? एम्फोरा जैसे पात्र मिले हैं। साथ ही यहाँ पे एरोटाइन जैसे मोहर लगे लाल चमकदार बर्तन भी मिले हैं और इन्हें इटली के शहर नाम पर एरोटाइन पात्र के नाम से जाना जाता है। आगे देखेंगे हम लोग, और रोम की बात करेंगे तो रोम आपको पता है कि रोम क्या है, तो रोम जो है इटली की राजधानी है। ऐसा देखो पेंट कर दिए कुछ दिख ही नहीं रहा है, है ना। कभी कभी मेरा भी बुद्धि भ्रष्ट हो जाता है, है ना। तो इसमें क्या लग जाएगा, ये वाला पेंट कर देते हैं, पीला वाला। कैसा वाला, पीला दिखेगा ना। हाँ देखिए रोम क्या है, इटली की राजधानी कहाँ है, तो रोम है। कह रहा है कि रोम एक बहुत बड़े साम्राज्य की राजधानी थी। यह उ, उ, यूरोप, उत्तरी अफ्रीका का तथा पश्चिमी एशिया तक फैला हुआ साम्राज्य था। इसके सबसे महत्वपूर्ण शासकों में एक थे, इसका नाम था ऑगस्टस। क्या नाम था? ऑगस्टस ने करीब 2000 साल पहले शासन किया था। कितना साल पहले? 2000 साल पहले शासन किया था। उन्होंने कहा था कि रोम जो है ईंटों का शहर है। ये बात ध्यान रखिएगा, ये किसने कहा था कि रोम ईंटों का शहर है? तो ऑगस्टस। और कब कहा था? तो लगभग 2000 साल पहले शासन किया था और उसी के अंतर्गत उन्होंने अपनी बातों को कहा था। आगे है व्यापार और व्यापारियों। व्यापार और व्यापारी, इसको अंग्रेजी में हम लोग बोलते हैं ट्रेड्स एंड ट्रेडर्स। क्या बोलते हैं? ट्रेड्स एंड ट्रेडर्स। इसको मिटा लें, मिटा देते हैं। आगे देखिए क्या क्या रहा है, दक्षिण भारत सोना, मसाले, इसको हम लोग स्पाइसीज बोलते हैं, जो हम लोग खाते हैं, आहा मजा आ जाता है स्पाइसीज वगैरह, कुछ चिकन चाउमीन। खास तौर पर काली मिर्ची तथा कीमती पत्थरों के लिए प्रसिद्ध था। काली मिर्च की रोमन साम्राज्य, कौन साम्राज्य? रोमन साम्राज्य में इतनी मांग थी कि इसे काले सोने के नाम से बुलाते थे। ध्यान दीजिएगा इस चीज को। ये जो है दक्षिण भारत की बात करें, किसकी बात करेंगे? दक्षिण भारत की बात करेंगे तो यहाँ पे जो है ना काला सोना के नाम से क्या जानते थे हम लोग? काली मिर्च को। इतना ज्यादा वहां पे फेमस था, मांग इतनी ज्यादा थी कि काली मिर्च को जो है लोग वहां पे काले सोने के नाम से बुलाते थे। ठीक है, आगे देखिए आगे क्या हुआ। आगे तो बहुत कुछ हुआ है, धीरे धीरे हम चर्चाओं में लाएंगे सबको। टेंशन नहीं लेने का है, टेंशन देने का है एग्जामिनर को कि क्वेश्चन तुम पूछो, कहाँ से पूछोगे। इस तरह से लाइन बाय लाइन एनसीईआरटी के अध्ययन को कीजिएगा आप भी, तो हम कहते हैं आपको करना चाहिए, क्योंकि एनसीईआरटी ही बेस है। और ये चीज़ें जो आपको कंटेंट दिखाया जा रहा है आपके सामने में, ये सारे कंटेंट जो है आपके, अ, एनसीईआरटी से ली गई है, संदर्भ में हम आपको बता रहे हैं। आगे देखिए कह रहा है क्या, मुवेंदर की चर्चा संगम कविताओं में मिलती है। किसमें मिलती है? मुवेंदर की चर्चा कहाँ मिलती है? संगम की कविताओं में मिलती है। क्या यह तमिल शब्द है जिसका अर्थ होता है तीन सिर, ये भी इंपॉर्टेंट है। मुवेंदर जो है, मुवेंदर क्या, क्या अर्थ होता है? तीन सिर होता है। कभी कभी जो है परीक्षा में क्वेश्चन घूम जाएगा तो उसको अभी आप घुमा दीजिएगा, लपेट के लथेड़ दीजिएगा और कहिएगा कि तुम कहाँ से थे, हम तुमको तो पहले ही पढ़ चुके थे। आगे देखिए कह रहा है कि सख्त व सात वाहनों के सबसे प्रमुख राजा जो है गौतमी के पुत्र जो है सतकर्णी हुए। कौन हुए? सतकर्मी, है ना, सतकर्णी थे। कौन थे सात वाहनों के सबसे प्रमुख राजा गौतमी के पुत्र में कौन थे? सातकर्णी हुए, श्री सातकर्णी। याद रखिएगा इसको, क्वेश्चन हो सकता है गौतमी के पुत्र का नाम क्या था? श्री सातकर्णी। और जो है ये कहाँ से हुए? तो सात वाहनों के सबसे प्रमुख राजा थे। आगे देखिएगा, अगला स्लाइड लेते हैं, आपके स्क्रीन पे ही रहा। रेशम मार्ग की बात करेंगे, सिल्क रूट की बात करेंगे, है ना, रेशम मार्ग। देखिए रेशम बनाने के तरीके का आविष्कार जो है सबसे पहले चीन में लगभग सात हज़ार साल पहले हुआ था। सात हज़ार साल पहले चीन में रेशम बनाने का जो है काम क्या हो गया, स्टार्ट हो गया। और जिस मार्ग से ये लोग यात्रा करते थे उसको हम लोग बोलते थे रेशम मार्ग। बस बात खत्म है। अपने भाषाओं में समझने का प्रयास कीजिएगा इसको कि रेशम मार्ग बनाने के तरीका का आविष्कार जो है कैसे हुआ था। तो वो चीन में लगभग सात हज़ार साल पहले ये प्रथम बार हुआ था। और जिससे लोग, जिस मार्ग से जो है रेशम को लेके जाते थे, रेशम को लेके आते थे, उस मार्ग का नाम ही रख दिया क्या, चीनी मार्ग। इसको हम लोग बोल देंगे रेशम मार्ग, सिल्क रूट के नाम से प्रसिद्ध हो गया। और रेशम मार्ग का नियंत्रित जो है कराने वाले शासकों में सबसे प्रसिद्ध थे कुषाण के शासक। कौन थे? कुषाण के शासक जो है अत्यंत ही प्रसिद्ध रहे थे इस मामले के अंतर्गत में। अगला स्लाइड क्या कहता है, पेशावर और मथुरा इनके दो मुख्य शक्तिशाली केंद्र थे। पेशावर और मथुरा, याद रखेंगे इसको, पेशावर और मथुरा इनके दो मुख्य शक्तिशाली केंद्र थे। और तक्षशिला भी इनके ही राज्य का हिस्सा था। तक्षशिला किनके राज्य का हिस्सा था? तो इनके ही राज्य का हिस्सा था, जैसे मतलब प्रसिद्ध कुषाण के राज्य का हिस्सा था। इलाहाबाद का पुराना नाम जो था क्या था वो, संगम नगरी, जहाँ पे कि तीन नदियों की भूमि आके मिलती है, गंगा, यमुना और सरस्वती का संगम होता है, तो उनका नाम था संगम नगरी। लोग उसको कुशन नगरी के नाम से, कुंभन नगरी, सॉरी कुंभन नगरी, जहाँ पे कुंभ का मेला लगता है, तंबू नगरी और उज्जैन के नाम से प्रचलित था। लेकिन 1500, कितना साल, 1500 में एक मुस्लिम राजा द्वारा इस शहर का नाम जो है प्रयागराज से बदल के क्या कर दिया, इलाहाबाद बदल दिया। और जिसे अक्टूबर 2018 में, अक्टूबर 2018 में मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ द्वारा वापस से प्रयागराज में क्या हुआ, उसको बदल दिया गया था। आगे है पटना का पुराना नाम क्या था, पाटलिपुत्रा था, और ये एक महत्वपूर्ण जो है केंद्र था। आगे देखेंगे हम लोग, अगला स्लाइड लेंगे, वंशावली की बात करेंगे, वंशावलियां। आगे देखो, चंद्रगुप्त वंश का जो है पहला शासक जिसे हम लोग बोलते हैं महाराजाधिराज की महान उपाधि धारण करनी थी, और समुद्रगुप्त ने भी यह उपाधि धारण की थी कि कवि कालिदास और खगोल शास्त्री जो है आर्यभट्ट उनके दरबार में थे। किनके दरबार में थे? चंद्रगुप्त वंश के दरबार में थे, है ना। आगे देखो, हर्षवर्धन और हर्षचरित के बारे में बात कर लेंगे। हर्षवर्धन जिन्होंने लगभग 1400 वर्ष पूर्व शासन किया था और उनके दरबारी कवि बाण भट्ट ने संस्कृत में उनकी जीवनी हर्षचरित को लिखी थी। तो हर्षचरित कौन था, जिन्होंने जो है लगभग 1400 वर्ष पूर्व जो है शासन किया था और जिन्हें दरबारी कवि बाण भट्ट कौन था, देखिए याद रखिए इसको, बाण भट्ट का नाम, बाण भट्ट ने संस्कृत में उनकी जीवनी हर्षचरिता लिखी। तो हर्षचरिता का लेखक कौन है?
बाणभट्ट। किसकी जीवनी है? तो राजा हरीश हर्षवर्धन की जीवनी है ना, बाणभट्ट ने लिखा था। आगे देखो, अगला स्लाइड है पल्लव और चालुक्य और पुलकेशिन द्वितीय, इसकी बात कर लेंगे हम लोग। तो पल्लवों का राज्य उनकी राजधानी कांचीपुरम, कहाँ था? कांचीपुरम के आसपास के क्षेत्रों को लेकर कावेरी नदी के डेल्टा तक फैला था, जबकि चालुक्यों का राजवंश जो है कृष्णा और तुंगभद्रा नदियों के बीच में स्थित था। चालुक्यों की राजधानी जो है कहाँ थी? ऐहोल। कहाँ थी? ऐहोल थी। चालुक्यों की राजधानी ऐहोल, कहाँ? ऐहोल। यह एक प्रमुख व्यापारिक केंद्र था। क्या था? व्यापारिक केंद्र था, मतलब ट्रेडर्स सेंटर। पुलकेशिन द्वितीय जो है प्रसिद्ध चालुक्य राजा थे और उन्होंने जो है बड़ों बारे उन्होंने उनके बारे में दरबारी कवि रविकीर्ति द्वारा रचित प्रशाकृति के पता चलता है इसके बारे में। और अगला है प्रशासन की प्राथमिक इकाइयां क्या थी? गांव थी। प्रशासन की प्राथमिक इकाई क्या थी? गांव थी। अगला लाइन देखो, कह कालिदास अपने नाटकों में राजा दरबार के जीवन के चित्रण के लिए प्रसिद्ध थे और उनका जो सबसे प्रसिद्ध नाटक क्या था? अभिज्ञान शाकुंतलम। क्या था? तो कालिदास की रचना सबसे फेमस है अभिज्ञान शाकुंतलम। कौन लिखा है? कालिदास ने लिखा है। चलिए अगला लाइन देखते हैं क्या कहता है। कह रहे अरब में रहने वाले अन्य लोगों में बेदुइन थे। क्या थे? बेदुइन थे, जो घुमक्कड़ कबीले, क्या थे? घुमक्कड़ कबीले होते थे। मतलब आज वहां लगा लिया, कल वहां लगा लिया, जहां मर्जी वहां लगाते चला गया। उनका जो है कोई विचारधारा अपना खुद का है ही नहीं, जब बस लगाए जा रहे हैं, लगाए जा रहे हैं, लगाए जा रहे हैं। ठीक है, आगे आगे लाइन है धातु विज्ञान, जिसको अंग्रेजी में बोलते हैं लोग मेट्रोलॉजी। इसके बारे में क्या है? प्राचीन भारतीय धातु वैज्ञानिक ने विश्व धातु विज्ञान के क्षेत्र में प्रमुख योगदान दिया है और पुरातत्व खुदाई में यह दर्शाया है कि हड़प्पा वासी कुशल शिल्पी थे। उन्होंने तांबे के धातु, जिसको हम लोग बोलते हैं कर्म धातु शोधन, जिसको बोलते हैं हम लोग कॉपर, क्या बोलते हैं? कॉपर मेट्रोलॉजी की जानकारी थी। और उन्होंने तांबे और टीन को मिला के क्या बनाया? कांसा बनाया। क्या बनाया? कांसा, जिसका इस्तेमाल हम लोग आज भी करते हैं पूजा पाठ के रूप में। जहां पे हड़प्पा वासी कांस्य युग से जुड़े थे, वहीं उनके उत्तराधिकारी लौह युग से संबंध रखते थे। और भारत अत्यंत विकसित किस्म के लोहे का निर्माण करता था। भारत जो है क्या करता था? बहुत ही उत्तम कोटि के लोहे का निर्माण करता था, जिसमें तीन कोयला बहुत ही फेमस था। क्या क्या था भाई? तो खोटा लोहा, पिटवा लोहा और ढलवा लोहा। आगे देखेंगे हम लोग। करा स्तूप, स्तूप क्या होता है? स्तूप का शाब्दिक अर्थ होता है टीला, मतलब इससे बना हुआ है ना, इसको बोलते हैं हम लोग स्तूप बोलते हैं। क्या बोलते हैं? स्तूप, ऐसे टीला बना हुआ रहता है। आगे पॉइंट है अजंता। अजंता की गुफाओं के बारे में कौन नहीं जानता है, सब जानते हैं, लेकिन उसके बारे में जानकारी रखना, डीपली नॉलेज बहुत जरूरी है। तो कह रहा है कि यह एक जो है वह जगह है जहां के पहाड़ों में सैकड़ों सालों के दौरान कई गुफाएं खोदी गई। कितना गुफाएं खोदा गया?
कई गुफाएँ खोदी गई। इनमें से ज्यादातर बौद्ध जो है भिक्षुओं के लिए बनाए गए और विहार थे। गुफाओं के अंदर अंधेरा होने की वजह से अधिकांश चित्र जो है मसालों की रोशनी में बनाए गए थे। इनमें से कुछ को जो है चित्रों के द्वारा सजाया गया था और इन चित्रों के रंग जो है 1500 साल बाद भी चमकदार रहे और ये रंग पौधों तथा खनिजों से बनाए गए थे और इन कृतियों को बनाने वाले कलाकार अज्ञात हैं। मतलब कोई बनाया होगा पहाड़ के अंदर में घुस के, उसमें जो है ऐसा ऐसा पेंटिंग किया कि बहुत ही मजबूत पेंटिंग था उसका और आज भी दिखता है वैसा ही खूबसूरत चमकता हुआ। तो इसके पीछे क्या वजह हो सकता है, उसको किसने बनाया होगा? किसी ने बनाया होगा, लेकिन उसकी जानकारी अभी तक जो है हमारे को नहीं हो पाई है, इसके बारे में कोई जानकारी नहीं है। आगे है, करीब 1800 साल पहले, कितने साल पहले? 1800 साल पहले की बात है, प्रसिद्ध तमिल महाकाव्य जिसको हम लोग बोलते हैं शिल्पदाधिक्रम की रचना इलंगो नामक कवि ने की। कौन किया? इलंगो नामक कवि ने किया। तमिल महाकाव्य जिसको हम लोग बोलते हैं मणि खेरका को लगभग 1400 साल पहले सतनार द्वार लिखा गया। कौन सा? सतनार द्वार लिखा गया। आगे लाइन है, देखो अगला लाइन क्या है, कालिदास जो संस्कृत में लिखते थे, कालिदास किसमें लिखते थे वो पूर्ण रूप से वो संस्कृत भाषा में अपनी पुस्तक को लिखते थे, जो भी लिखते थे। आगे लाइन है, कह रहा है कि पुराण का शाब्दिक अर्थ होता है प्राचीन या पुराण। पुराणों में विष्णु, किसका? विष्णु, शिव, दुर्गा या पार्वती जैसे देवी देवताओं से जुड़ी कहानियाँ हैं। अधिकतर पुराण संगम संस्कृत श्लोकों में लिखे गए हैं, जिनमें तब यह उन्हें सुन और समझ सके। स्त्रियों तथा शूद्र जैसे वेद पढ़ने की अनुमति नहीं दी थी, जिसे सुन सकते थे। सिर्फ क्या कर सकते थे? सुनते थे, उसको पढ़ने की कोई अनुमति नहीं थी, है ना। आगे क्या है देखो, पुराणों और महाभारत दोनों को व्यास नाम के ऋषि ने संकलित किया था और महाभारत में ही भागवत गीता भी शामिल है। अगला स्लाइड देखो क्या कहता है, कह रहा है कि रामायण के लेखक कौन थे भाई? तो वाल्मीकि। आगे देखो आर्यभट्ट की बात करेंगे तो आर्यभट्ट जो है आपको पता होना चाहिए कि गणित के क्षेत्र में एक खगोल शास्त्री थे और उनका जो है खगोल के क्षेत्र में बहुत बड़ा योगदान था, है ना। और आर्यभट्ट जो है संस्कृत में आर्यभट्टियम नामक पुस्तक लिखी थी, ये इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। आर्यभट्ट कौन लिखा था पुस्तक? अपने आप में आर्यभट्टियम किस भाषा में था? तो संस्कृत। देखिए आर्यभट्टियम तो नहीं पूछेगा, लेकिन आर्यभट्टियम किस भाषा में था ये पूछ सकता है, संस्कृत भाषा में था, इसको ध्यान रखिएगा। कह रहा उन्होंने वृत्त की परिधि को मापने की भी विधि को ढूंढ के निकाला था, वृत्त की परिधि को हम कैसे माप सकते हैं। आगे देखो, अरे यार मिट जाओ ना। हाँ देखो अगला पॉइंट क्या है। आगे है आयुर्वेद की बात करेंगे। अगर हम आयुर्वेद मतलब होता है आयुर्वेदिक सामानों का बिक्री खरीद, जिससे हम लोग ठीक हो सकते हैं। कह रहा है कि आयुर्वेद चिकित्सा विज्ञान की ऐसी विख्यात पद्धति है जो प्राचीन भारत में विकसित हुई और प्राचीन भारत में आयुर्वेद के दो प्रसिद्ध चिकित्सक थे, चरक, है ना, और सुश्रुत। कौन कौन से थे? चरक, चरक थे और कौन थे? सुश्रुत, जो चौथी शताब्दी ईस्वी चरक द्वारा रचित चरक, चरक संहिता औषधि शास्त्र की एक उल्लेखनीय पुस्तक है। कौन सा पुस्तक है? चरक संहिता जो है औषधि शास्त्र का एक उल्लेखनीय क्या है? पुस्तक है। कह रहे हैं कागज का आविष्कार जो है करीब 1900 साल पहले जो है कई लून नाम के कोई काई लून नाम, कागज का आविष्कार कब हुआ था? 1900 साल पहले। कब? 1900 साल पहले। कौन किया था? तो काई लून नामक जो है एक चीनी व्यक्ति था, उन्होंने किया था। और जब वो किया था ना तो इसको जो है क्या किया था कि बहुत लोगों से क्या क्या गुप्त रखा कि कैसे बनता है। फिर भी लेकिन जो है 1400 साल पहले जो है ये कोरिया तक पहुंच ही गया, उनको जो है बनाने के लिए चल के पता कैसे बनेगा। अब हम अगर शब्दावली की बात करें, किसकी बात करेंगे? शब्दावली की बात करेंगे। तो शब्दावली में क्या है उसको देखते हैं। कह रहा है कि हिंदुस्तान शब्द आज हम इसे आधुनिक राष्ट्र राज्य भारत में अर्थ में लेते हैं। किस अर्थ में लेते हैं? भारत के अर्थ में लेते हैं। लेकिन तेरहवीं सदी में जब फारसी के इतिहासकार मिनहाज सिराज पहली बार जब हिंदुस्तान शब्द का प्रयोग किया था तो उनका आशय क्या था? पंजाब, हरियाणा, गंगा यमुना के बीच में स्थित इलाकों से था। और उन्होंने इस शब्द का राजनीतिक अर्थ में उन इलाकों के लिए इस्तेमाल किया जो दिल्ली के सुल्तान के अधिकार के क्षेत्रों में आते थे। ठीक है, अगला लाइन देखेंगे। भाई मेरे पास जो है बिजली चला गया है तो जो है थोड़ा फोटो वोटो ठीक है आ रहा है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, चलेगा, है ना। आगे देखिए, समझने फोटो से क्या मतलब है, पढ़ने से मतलब है कि है। आगे देखो, आगे देखो, कह रहा है कि सल्तनत के प्रसार के साथ साथ उस शब्द के अंतर्गत आने वाले क्षेत्र भी क्या हुआ, बढ़ते गए, लेकिन हिंदुस्तान शब्द में दक्षिण भारत का समावेश कभी नहीं हुआ। और इसके विपरीत सोलहवीं सदी के आरंभ में बाबर ने हिंदुस्तान शब्द का प्रयोग जो है इस उपमहाद्वीप में भूगोल, पशु पक्षियों और यहाँ के निवासियों, संस्कृति का वर्णन करने के लिए किया था। अगला लाइन देखें क्या है, अभिलेखागार, जिसको हम लोग बोलते हैं अर्चीव। क्या बोलते हैं? अभिलेखागार। क्या बोलते हैं उसको? अर्चीव। देखिएगा, ऐसा स्थान जहाँ पे दस्तावेज एवं पंडुलिपियों, पंडुलिपि की बातें हम पहले भी किए थे कि पंडुलिपियां हम उसको बोलते हैं जहाँ पे कि हम अपने अक्षरों को, है ना, अपने अपनी बातों को हाथ से लिखते हैं, हस्त लिखी हुई भाषाओं को हम लोग बोलते हैं पंडुलिपियां, है ना, जिसको हम लोग बोलते हैं मैन्युस्क्रिप्ट्स को संग्रहित किया। और आज सभी राष्ट्रीय और राज्य सरकारी के अभिलेखागार होते हैं, वहां अपने तमाम पुराने सरकारी अभिलेख और लेन देन के ब्यौरों का भी रिकॉर्ड रखते हैं। प्रतिलिपियां बनाते हुए लिपिक छोटे मोटे फेरबदल करते चलते थे, छोटा मोटा थोड़ा मोटा इधर उधर होता था। पर्यायवास की बात करें, हैबिटेट की बात करें, जहां पे लोग रहता था, इस तात्पर्य में इसका तात्पर्य है कि किसी भी क्षेत्र के पर्यावरण और वहां के रहने वाले सामाजिक और आर्थिक जीवन शैली से है। कह रहा आगे देखिएगा, जाति पंचायत की अगर बात करें, जाति पंचायत की बात करेंगे, अपने सदस्यों के व्यवहार का नियंत्रण करने के लिए जातियाँ स्वयं अपने अपने नियम बनाती थी और इन नियमों का पालन जाति के बड़े बुजुर्ग की एक सभा करती थी, जिसे कुछ इलाकों में जाति पंचायत कहा जाता था। तो जाति पंचायत का शाब्दिक अर्थ ये हुआ कि अपने सदस्यों के व्यवहार का नियंत्रण करने के लिए, मतलब व्यवहार सदस्य मतलब जो लोग भी एक संस्था के अंतर्गत में काम कर रहे हैं उनके व्यवहार को नियंत्रित करने के लिए अपने ही लोगों के द्वारा नियम बनाया जाता था और इस नियम का पालन जो है वहाँ के बड़े बुजुर्ग करते थे और इस सभा करते थे, जिसे हम लोग क्या बोलते थे, कुछ इलाकों में, है ना, जाति पंचायत के नाम से जानते थे। देखिएगा अगला स्लाइड है क्या, आगे क्या है, भाषा तथा संघ, लैंग्वेज एंड रीजन की बात करेंगे। किसकी बात करेंगे, लैंग्वेज एंड रीजन की बात करेंगे। सन अठारह सौ तेरह सौ अठारह ईस्वी की बात है, कवि अमीर खुसरो, क्या नाम था उसका, कवि अमीर खुसरो ने इस बात पर गौर किया कि जिस देश के हर क्षेत्र की एक अलग भाषाएँ हैं, सिंधी है, लाहौरी है, कश्मीरी है, द्वार समुद्री है, दक्षिण कर्नाटक में तेलांगी और गुजरी गुजरात में मजवारी, है ना, और साथ में गौर जो बंगाल में बोली जाती है, और अवधि जो कि उत्तर पूर्व भारत में बोली जाती है, और हिंदवी, क्या हिंदवी, जो कि आसपास के क्षेत्रों में अमीर खुसरो ने बताया कि इन भाषाओं को एक भाषा संस्कृत भी है जो किसी विशेष क्षेत्र की भाषा नहीं है, और यह एक प्रकार की क्या है, प्राचीन भाषा है। तो कौन सी भाषाओं को प्राचीन भाषा बताया गया भाई, तो बताया गया संस्कृत की भाषाओं को, और जिसे केवल ब्राह्मण जानते हैं, आम जानता नहीं जानते हैं। तो संस्कृत की जो भाषा है कौन जानते थे, केवल ब्राह्मण जानते थे, और ये आम भाषा नहीं था। और इसके बारे में जानकारी कौन दिया, तो अमीर खुसरो ने दिया था। दिमाग में रखिएगा इसको। अगला लाइन क्या है, क्या संस्कृत ग्रंथों के ज्ञान के कारण समाज में ब्राह्मण संरक्षक थे, और नए नए शासक जो स्वयं प्रतिष्ठा की होने के कारण समाज में इनका जो है क्या हुआ, दबदबा और भी आदर होता था, और इनके थे, इनका संरक्षण का समर्थन होता था। मतलब कहने का तात्पर्य ये हुआ कि जो संस्कृत भाषा थी, संस्कृत भाषा जो है किसी भी साम्राज्य से, किसी भी क्षेत्र से ताल्लुक नहीं रखती थी, उनका किसी भी क्षेत्र से कोई मतलब नहीं था। और ये भाषाएँ जिन्हें पता था वो किसको पता था, तो सिर्फ ब्राह्मणों को मालूम था। और जब ब्राह्मणों को ये बात पता था और आम जनता को संस्कृत विषय के बारे में मालूम नहीं था, उनके भाषाओं को पढ़ने की कला उसके अंदर में नहीं थी, तो इस बारे में बताया किसने, अमीर खुसरो ने बताया। और संस्कृत ग्रंथों के ज्ञान के कारण समाज में ब्राह्मण संरक्षण थे, मतलब संस्कृत के ज्ञान उसको था तो ब्राह्मण लोग को क्या करते थे, एक अलग से प्रोटेक्शन मिलता था, संरक्षण थे। नए नए शासकों जो स्वयं प्रतिष्ठा में की, की होने के कारण जो समाज उनका दबदबा था और उनको बहुत ही आदर सम्मान मिलता था और इन संरक्षणों का समर्थन किया जाता था। आगे देखिए क्या लाइन है, कह रहे संरक्षण कई प्रभावशाली धनी व्यक्तियों जो कलाकार, शिल्पकार, विद्वान या अभिजात जैसे किसी भी अन्य व्यक्ति की मदद का सहारा था। और आगे है उन्नीसवीं सदी के, उन्नीसवीं सदी सॉरी उन्नीसवीं सदी के मध्य में अंग्रेज इतिहासकारों ने भारत के इतिहास को तीन युगों में बांट दिया, हिंदू, मुस्लिम और ब्रिटिश। तीन युग में कौन बांटा था? उन्नीसवीं सदी जो जैसे प्रारंभ होना स्टार्ट हुआ था तो भारत जो है उसको, भारत के इतिहास को तीन भागों में बांट दिया, जिसमें हिंदू की बातों को करा, मुस्लिम की बातों को और जो ब्रिटिश राज्य थे उनकी बातों की करेगा। आगे क्या है? कुरान शरीफ की बात करेंगे। कुरान शरीफ का संदेश पहली बार सतावीं शताब्दी, सातवीं शताब्दी में व्यापारियों और अप्रवासियों के माध्यम से भारत पहुंचा था और मुसलमान जो कुरान को अपना धर्म ग्रंथ मानते हैं। मुसलमान क्या है? मुसलमानों का धर्म ग्रंथ क्या है? कुरान है। केवल एक ईश्वर अल्लाह के अस्तित्व को स्वीकार करते हैं, जिसका प्यार, करुणा और उदारता हर उस व्यक्ति को गले लगाती है जो सामाजिक पृष्ठभूमि की प्रवाह किए बिना उस पर विश्वास करती है। उसको हम लोग क्या बोलते हैं? कुरान शरीफ, जो कि मुसलमान की धर्म क्या है, उसका अपना एक धर्म ग्रंथ है। आगे लाइन है नए राजवंशों का उदय। तो सातवीं शताब्दी आते आते उपमहाद्वीपों के विभिन्न भागों में बड़े भूस्वामी और योद्धा सरदार और अस्तित्व में आ चुके थे। क्या अस्तित्व में आ चुके थे? पावर में। और रोज रोज जो है राजा लोग जो थे प्राय उन्हें अपने मतहल, इसको हम लोग बोलते हैं कि या सामरत के रूप में मान्यता देते थे और सामंत अपने, है ना, अपने आप को महासामंत, महामंडलेश्वर इसको हम लोग बोलते थे, इसका पूरे मंडल का स्वामी, है ना, हम ही हैं, हमसे बढ़ के कोई नहीं, हम ही हैं तो हम ही हैं, आदि आघोषित करते थे, उसको हम लोग बोलते थे। आगे देखिएगा कह रहा है, कह रहा है कि कटम्ब, मयूर शर्मन और गुज्जर प्रतिहार, ये दिमाग में रखिएगा, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट लाइन है। क्या है? गुज्जर प्रतिहार, है ना, हरिश हरिश्चंद्र ब्राह्मण थे जिन्होंने अपने प्रारंभिक, है ना, पारंपरिक पेशों को छोड़ दिया और हथियार उठाए और क्रमशः कर्नाटक और राजस्थान में अपने राज्य को स्थापित किया। कौन कौन से? तो पहला था कदम, कंदम, मयूर शर्मन और गुज्जर प्रतिहार, है ना, हरिश्चंद्र ब्राह्मण थे। कौन थे? ब्राह्मण थे, जिन्होंने जो है कर्नाटक और राजस्थान में अपने राज्यों का क्या किया, स्थापना किया और जो है पारंपरिक पेशों को जो उन्होंने पहले करते थे उनको छोड़ के हथियार को उठाया और कर्नाटक राजस्थान को जो है वहां पे जो भी संस, ओम चीजें जो कब्जा किया हुआ था उनको हटा करके अपना शासन वहां पे लागू किया। आगे स्लाइड देखेंगे क्या कह रहा है। कह रहा है एलोवेरा की गुफा, एलोवेरा गुफा जो था जिनके विश्व को, विष्णु को नरसिंह यानी नर शेर के रूप में दिखाया गया और यह भित्ति चित्रकूट काल की उत्कृष्ट कृति है। महाराजाधिराज को राजाओं का राजा कहा जाता था। किसको बोलते थे? महाराजाधिराज जो थे उसको राजाओं का राजा, राजाओं का राजा किसे कहा जाता था? तो महाराजाधिराज को राजाओं का राजा कहा जाता था। और त्रिभुवन चक्रवर्ती तीन भुवनों के स्वामी थे। अगर देखिएगा तमिलनाडु पर शासन करने वाले चोल वंश के शिलालेखों में विभिन्न प्रकार के करों के लिए 400 से अधिक सांकेतिक शब्द हैं और सबसे अधिक उल्लेखित वह व्यक्ति हैं जो नगद के बजाय जबरन श्रम के रूप में लिया जाता था। मतलब कि जबरदस्ती उससे पैसे लिया जाता था, जबरदस्त पे जो है अत्याचार होता था। आगे देखेंगे चाहमान। चाहमान शब्द किस चिड़िया का नाम है, आगे देखते हैं हम लोग। कह रहा है चाहमान जो है जो बाद में चौहान के नाम से जाना गया। तो चाहमान बाद में किसके नाम से जाना गया? चौहान के नाम से। उन्होंने दिल्ली और अजमेर के आसपास के क्षेत्रों पर शासन किया। किस पे किया? दिल्ली और अजमेर के आसपास के क्षेत्रों पे क्या किया? शासन किया। चहमानों का सबसे प्रसिद्ध शासक था पृथ्वीराज तृतीय। कौन था? पृथ्वीराज तृतीय, जिन्होंने ग्यारह सौ इक्यानवे में, कब से? ग्यारह सौ इक्यानवे में अफगान शासक सुल्तान मोहम्मद गौरी को हराया था। चौहानों ने किसमें, जिसको हम लोग बोलते हैं चौहान जो थे सबसे प्रसिद्ध शासक पृथ्वीराज तृतीय था, जिन्होंने ग्यारह सौ इक्यानवे में अफगान शासक सुल्तान मोहम्मद गौरी को क्या किया? हराया और दूसरे वर्ष ग्यारह सौ बिरानवे में उनके द्वारा पराजित किया था। उसके बाद आगे देखेंगे चोल शासक। चोल शासक की बात करेंगे, चोल शासक कौन थे? तो राजा, राजा राज प्रथम, राजा राज प्रथम को सबसे शक्तिशाली चोल शासक माना जाता था। राजा राज प्रथम को सबसे शक्तिशाली चोल शासक माना जाता था और राजा राज के पुत्र का नाम था राजेंद्र प्रथम था। और उनके गंगा घाटी क्या था, उसने गंगा घाटी, श्रीलंका तथा दक्षिण पूर्व एशिया के देशों पर हमला किया और इन अभियानों के लिए उसने एक जल सेना भी बनाई थी। आगे का स्लाइड है, राजा राज और राजेंद्र प्रथम द्वारा बनाए गए तांजावुर और गंगई कोचई चोलपुरम के बड़े मंदिर स्थापित किए और मूर्तिकला की दृष्टि से भी एक चमत्कार किया। तो तंजावुर और गंगई कोर चोलपुरम की जो मंदिर की स्थापना कौन किया था? राजा राज, राजा राज राजेंद्र प्रथम द्वारा बनवाए गए मूर्तिकला की दृष्टि से एक चमत्कार के रूप में उभर कर सामने आया। आगे देखेंगे, कहता है कि आगे देखो क्या कह रहा है, कह रहा है कि जल द्वार पारंपरिक रूप से एक लकड़ी या धातु अवरोध होता है। क्या होता है? जल द्वार जो होता है पारंपरिक रूप से क्या होता है? लकड़ी या धातु का अवरोधक होता है, जिससे कि जो है जिसका उपयोग आमतौर पर नदियों और किसको, नदियों और नहरों के जल स्तर को प्रवाह दर को नियंत्रित करने के लिए किया जाता है। मान लो कि यहाँ से पानी गिर के इधर आ रहा है, तो यहाँ को रोकने के लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे लगा देंगे कुछ बॉन्ड। लगाने के बाद क्या हुआ, धातु को या फिर लकड़ी का अवरोध लगा दिए तो पानी इधर क्या करेगा, नहीं आ पाएगा। तो इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, जल द्वार। पारंपरिक रूप से लकड़ी जल द्वार क्या बोलते हैं, जल द्वार। कह रहा है कि अगला पॉइंट क्या है, किसानों की बस्ती में उर कहा जाता है। कुछ किसानों की बस्तियों को क्या कहते थे, उर। उर मतलब किसानों की बस्तियां। और सिंचित कृषि से बहुत समृद्ध हो गई, मतलब सिंचित मतलब क्या हुआ, सिंचाई क्या हुआ, भूमि जो है बहुत ही समृद्ध हो गया। ऐसे गांवों के समूहों को नाडु कहते थे। क्या कहते थे हम लोग, नाडु। ऐसे गांव के समूह को क्या कहते थे, नाडु। आगे का लाइन है, कह रहा है क्या, अभिलेख और लिखित सामग्री। अभिलेख और लिखित सामग्री के बारे में बात करें तो ये क्या होता है, उत्तर मेरुकर अभिलेख के अनुसार सभा की सदस्यता, सभा में सदस्यता के इच्छुक व्यक्ति ऐसी भूमि के स्वामी होने चाहिए जिसमें भू राजस्व वसूल किया जा सकता है, मतलब इसको हम लोग बोलते हैं कर, और उनका अपना घर होना चाहिए, खुद का अपना घर होना चाहिए, और जिनकी उम्र 35 से 70 के बीच होनी चाहिए और उन्हें वेदों का भी ज्ञान होना चाहिए। ऐसे प्रशासनिक मामलों का अच्छा ज्ञान होना चाहिए और ईमानदार होना चाहिए। और यदि कोई पिछले 3 वर्षों में किसी समिति का सदस्य रहा है तो वह किसी अन्य समिति का सदस्य नहीं बन सकता था। जिसने अपने या अपने रिश्तेदार के खाते में जमा नहीं किया वह चुनाव नहीं लड़ सकता था। ठीक है, मतलब इसके पास संपत्ति है पहले से, है ना, या फिर किसी भी समिति का वो सदस्य था, वो उस सदस्य में शामिल नहीं हो सकता था। आगे लाइन देखें क्या है। तमोरों के चौहानों के शासनकाल में दिल्ली वाणिज्य का एक महत्वपूर्ण केंद्र बन गया और देहलीवाल नामक सिक्के भी यहाँ पे ढाले गए जो बहुत ही लोकप्रिय हुए थे। आगे देखिएगा, आगे जो है आपका चैप्टर जो यहीं पे समाप्त होता है। और आज जो है हम लोग डिस्कस किए भारत का इतिहास का चैप्टर नंबर पार्ट टू को डिस्कस किए। और आज जो है हम लोगों का चैप्टर जो है बहुत ही लंबा सेशन रहा है ना, लगभग एक घंटे का सेशन रहा, पैंतालीस मिनट का सेशन होना चाहिए लेकिन एक घंटे का हो गया, कोई बात नहीं है, समझते हुए चलेंगे हम धीरे धीरे। कल हम लोग लेके आएंगे या फिर उसके एक दिन के बाद लेके आएंगे, क्योंकि रोज डालना पीडीएफ संभव नहीं है, इसलिए जो है थोड़ी मेहनत लगती है बनाने में। तो आप लोग से विनम्र गुजारिश रखता है कि अगर आप कम से कम इसे देखिए और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा हमारे चैनल को और लोगों तक पहुंचाइए। आपका जो फीडबैक है हमें और बेहतर बनाता है, तो प्लीज़ अपना फीडबैक दीजिए, कमेंट सेक्शन में दीजिए, बेशक दीजिए, और आपके फीडबैक से हमें बहुत ही आगे जाने के लिए मौका मिलता है। तो आपका बहुत बहुत धन्यवाद। और इस तरह से जो है पढ़िए एनसीईआरटी को, जो है लाइन व लाइन पढ़ने से क्या होता है, आपका जो है ज्ञान को जो है ना संपूर्ण ज्ञान की प्राप्ति होती है। और इस ज्ञान की प्राप्ति होने से क्या होता है, आपके जो क्वेश्चंस परीक्षा में पूछे जाते हैं उनसे एक भी प्रश्न छूटने की गुंजाइश नहीं होती है। ठीक है, नमस्ते, सत श्री अकाल, मिलते हैं हम लोग आपसे अगले वीडियो में। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।